Hello everyone, welcome back to Shri Ram learning classes. आज के इस लेसन में हम डिस्कस करने वाले हैं पर्सनैलिटी का टॉपिक कि पर्सनैलिटी होता क्या है। ठीक है, ये हमारा जो टॉपिक है जो स्टूडेंट्स NTA नेट का एग्जाम मैनेजमेंट सब्जेक्ट से देने वाले हैं उनकी यूनिट सेकंड है ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर के अंदर। ठीक है, पर्सनैलिटी इंडिविजुअल बिहेवियर का पार्ट है because हर एक पर्सन के अलग अलग पर्सनैलिटी होती है। हम क्या इसीलिए ये किसका पार्ट है, इंडिविजुअल बिहेवियर का पार्ट है। जैसे मेरी पर्सनैलिटी अलग है, आपकी पर्सनैलिटी अलग है, तो ये क्या है, हमारी इंडिविजुअली हम देख रहे हैं ना, इसलिए ये किसका पार्ट है, इंडिविजुअल बिहेवियर का पार्ट है। ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर का टॉपिक है ये। आइए स्टार्ट करते हैं पर्सनैलिटी। पर्सनैलिटी का मतलब होता क्या है? पर्सनैलिटी का मतलब ये होता है कि जितनी भी एक पर्सन के अंदर करेक्टरिस्टिक्स होती हैं उसका टोटल, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, पर्सनैलिटी। एक पर्सन के अंदर क्या क्या फीचर्स हैं, क्या क्या उसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं, क्या उसकी अच्छाइयां हैं, क्या उसकी बुराइयां हैं, ये सभी के सारे जो उसके फीचर्स हैं उसको हम क्या बोलते हैं। जैसे अब मैं हूँ, ठीक है, अब अगर मैं आपको टीच कर रही हूँ, जैसे मैं प्रोफेसर हूँ तो मेरी प्रोफेसर वाली एक पर्सनैलिटी है, मतलब मैं टीच कर रही हूँ, अगर मैं अच्छा पढ़ा रही हूँ तो जो स्टूडेंट्स हैं वो कहेंगे हाँ मैम इस तरीके से अच्छा पढ़ा रही है। अगर मैं ओनली रीड कर रही हूँ तो बोलेंगे नहीं ये ऐसे सिर्फ रीड ही कर रही है। तो इस टाइप से एक पर्सनैलिटी बन जाती है। मीन्स सभी अच्छा या बुरी सभी चीजों का हम जो टोटल सम करते हैं वो क्या है, करेक्टरिस्टिक्स का टोटल सम क्या बोलते हैं उसको हम, पर्सनैलिटी। ठीक है, पर्सनैलिटी का मतलब क्या होता है कि एक permanent set of psychological and behaviour attribute that distinguish from one person to the another. एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ये अलग अलग होते हैं साइकोलॉजिकल और बिहेवियर एट्रीब्यूट। साइकोलॉजिकल कौन से होते हैं, जैसे कि motivation, learning, perception, personality structure या मूवमेंट। और फिजियोलॉजिकल कौन से होते हैं, जैसे कि हेरिडिटी हो गया, nervous system, muscles, biological organ. ठीक है, ये सारी के सारे किसको अफेक्ट करते हैं, हमारी पर्सनैलिटी को। पर्सनैलिटी क्या होती है, एक relatively permanent set of the psychological and the behaviour attribute. Psychological में हमने सभी ये देखे, motivation, learning, perception, personality, movement. Personality structure include होगा साइकोलॉजी में। ठीक है, एंड जो कि एक पर्सन को दूसरे पर्सन से अलग करते हैं। जैसे हम देखते थे कि जो हमारा पर्सनैलिटी का जो वर्ड है वो कहाँ से डिराइव हुआ है, वो लेटिन वर्ड पर्सोना से डिराइव हुआ है। इसका मतलब क्या होता है, to speak through. To speak through का मतलब क्या होता है कि जैसे कि पुराने टाइम के अंदर क्या होता था कि जो एक एक्टर है जो एक्टिंग करते थे ना, वो क्या करते थे, एक पर्टिकुलर मास्क पहन लेते थे जिससे कि ऑडियंस है आ, उनको वो अट्रैक्ट कर सके और उनको रियल जैसा लगे। Means outer appearance she try to speak और इन्फ्लुएंस the other. जैसे आ, कई बार बच्चे हैं वो एक्टिंग करते हैं तो छोटा भीम वगैरह के मास्क डाल लेते हैं, ठीक है, तो वो क्या है, एक अलग सी पर्सनैलिटी शो हो रही है। जैसे रामायण है, रामायण आ रही होती है तो रामायण में राम और हनुमान के मास्क से फेस पे डाल के और फिर वो शो करते हैं, जैसे कि उनको ऑडियंस को अट्रैक्ट कर सके। और जैसे रामलीला के अंदर क्या करते हैं, अलग अलग फेस बना के, मतलब अलग अलग पर्सनैलिटी को शो करके, जिससे कि वो ऑडियंस को अट्रैक्ट भी कर सके और उनको रियल जैसा भी लगे, ठीक है। तो पर्सनैलिटी कहाँ से डिराइव हुआ है, लेटिन वर्ड परसोना, इसका मतलब क्या होता है, टू स्पीक थ्रू। और रॉबिन्स ने डिफाइन किया है कि अभी मैंने पहले बताया था ना कि पर्सनैलिटी का मतलब क्या होता है कि सभी अच्छी और बुरी चीजें एक पर्सन के हम उसके अंदर देखते हैं कि total sum total of the way in which an individual react to and interact with other, कैसे रिएक्ट कर रहा है और कैसे इंटरेक्ट कर रहा है दूसरों के साथ, उसको हम क्या बोलते हैं, पर्सनैलिटी, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि कौन कौन से डिटर्मिनेंट्स हैं जो कि पर्सनैलिटी को अफेक्ट करते हैं। पर्सनैलिटी आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया, पर्सनैलिटी की डेफिनेशन कि पर्सनैलिटी क्या होता है, एक relatively stable set of the characteristics that influence an individual behaviour, ठीक है। एक क्या होता है, एक सेट ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं जिसके अंदर जो कि इन्फ्लुएंस करता है एक इंडिविजुअल का बिहेवियर, और individual difference in characteristics, pattern of thinking, मतलब एक इंडिविजुअल होता है वो डिफर होता है फ्रॉम वन टू अनदर, किस वे से, उनकी थिंकिंग से, थिंकिंग अलग अलग होती है, फीलिंग अलग है, बिहेव अलग है, तो वो क्या होता है, पर्सनैलिटी। हर एक पर्सन की एक अलग पर्सनैलिटी होती है, ठीक है। जैसे एक स्कॉलर है उसकी एक अलग पर्सनैलिटी होगी, प्रोफेसर है उसकी एक अलग पर्सनैलिटी है, डॉक्टर है उसकी एक अलग पर्सनैलिटी है, ठीक है। एंड uh, अब हम देखते हैं कि कौन कौन से डिटर्मिनेंट्स हैं जो कि पर्सनैलिटी को अफेक्ट करते हैं। कई सारे फैक्टर हैं जो कि पर्सनैलिटी को डेवलप करते हैं और ग्रो करते हैं। फर्स्ट है उसके अंदर मेन फोर फैक्टर हैं, फोर और फाइव फैक्टर हैं, biological, physical, situational, culture, family and social factor. Firstly हमें पता होना चाहिए कि बायोलॉजिकल फैक्टर के अंदर क्या आता है, ठीक है। बायोलॉजिकल फैक्टर के अंदर आता है हेरिडिटी, ठीक है। बायोलॉजिकल फैक्टर क्या किससे रिलेट होते हैं, ये रिलेट होते हैं formation of a human body, मतलब कि एक जो ह्यूमन बॉडी है उसको कैसे फॉर्म किया गया है, ये एक प्ले करता है important role in the development of the personality. Biological factor में हम क्या देखते हैं कि जैसे एक ह्यूमन बॉडी देखी, उसका देखा कि फॉर्मेशन किस टाइप से है उसकी, ठीक है। मतलब आ, हमने एग्जांपल लिया जैसे हेरिडिटी। हेरिडिटी में हम क्या देखेंगे कि फिजिकल स्ट्रक्चर क्या है उसका, फेशियल लुक कैसा है, दिखने में कैसा है, मसल कॉम्पोजिशन क्या है, एनर्जी लेवल कितना है उसका, टेम्परामेंट क्या है, और ये सभी की सभी कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि एक पेरेंट्स से एक्वायर होती हैं उसको हम क्या बोलते हैं, हेरिडिटी। हेरिडिटी मीन्स ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि पेरेंट्स से हमें एक्वायर होती है उसको हम क्या बोलते हैं, हेरिडिटी। हेरिडिटी जो फैक्टर है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एक पर्सन की ओवरऑल टेम्परामेंट के लिए, ठीक है। नेक्स्ट ब्रेन, मतलब जो बायोलॉजिकल फैक्टर है उसके अंदर हम देखते हैं कि फॉर्मेशन कैसा है ह्यूमन बॉडी का, ठीक है, वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है पर्सनैलिटी को डेवलप करने में। नेक्स्ट है ब्रेन।
ब्रेन भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है पर्सनैलिटी को शेप में शेप देने का, जो ये डिपेंड करता है जैसे कि जो स्ट्रक्चर है ब्रेन का, जैसे कि आ, उसी के अकॉर्डिंग जो पर्सनैलिटी है वो डेवलप करती है। ब्रेन के लिए इन्होंने डिफाइन किया एक Trotter, T R O double T E R, Trotter, उन्होंने प्रोवाइड किया एक फैक्ट जो कि वो बोलते हैं कि जो राइट हेमिस्फीयर अगर स्ट्रोंग होगा ना तो वो पर्सन कैसे होंगे, ब्रेन का अगर जो राइट हेमिस्फीयर स्ट्रोंगर होगा तो वो वो ज्यादा आर्टिस्टिक होंगे, स्पिरिचुअल होंगे, इमोशनल नेचर के होंगे। और जिनका लेफ्ट हेमिस्फीयर स्ट्रॉन्ग होगा वो कैसे होंगे, लॉजिकल होंगे, कंट्रोल्ड होंगे और लीडरशिप क्वालिटी होगी उनके अंदर। ठीक है, ये ध्यान रखना। ट्रोटर है, उन्होंने बताया था कि अगर जिनका राइट हेमिस्फीयर स्ट्रॉन्ग होता है ना वो इमोशनली होते हैं, इमोशनल होते हैं और स्पिरिचुअल माइंड होता है उनका, स्पिरिचुअल होते हैं और आर्टिस्टिक्स होते हैं। और जिनका लेफ्ट हेमिस्फीयर डोमिनेटिंग होता है वो कैसे होते हैं, लॉजिकल होते हैं और वो कंट्रोल्ड होते हैं एंड लीडरशिप क्वालिटी होती है उनके अंदर। Next physical appearance. Physical appearance में हम देखते हैं कि हाइट क्या है, वेट, कलर, फीचर, ये इन्फ्लुएंस करते हैं पर्सनैलिटी को। ठीक है, बायोलॉजिकल फैक्टर क्लियर हो गया। बायोलॉजिकल फैक्टर ये देखते हैं कि formation of a human body, human body का कैसे फॉर्म किया हुआ है, मतलब क्या क्या formations of a human body, ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है पर्सनैलिटी को डेवलप करने में। फर्स्ट हेरिडिटी। हेरिडिटी में हमने क्या देखा आ, कि physical structure, stature, facial look, muscle composition, energy level, temperament, ये हमने हेरिडिटी में देखा। ब्रेन में हमने क्या कहा कि जो ट्रोटर है उन्होंने कहा है कि जो राइट हेमिस्फीयर जिनका स्ट्रॉन्ग होता है वो स्पिरिचुअल होते हैं और आर्टिस्टिक्स होते हैं, और जिनका लेफ्ट हेमिस्फीयर डोमिनेटिंग होता है वो कैसे होते हैं, आ, उनकी जो लीडरशिप क्वालिटी होती है और लॉजिकल होते हैं वो। और फिजिकल अपीयरेंस में क्या होगा, आ, इसमें हम देखते हैं कि हाइट, वेट, कलर कैसा है, फीचर्स कौन कौन सी हैं, ये सब। नेक्स्ट है family and social factor. Family और सोशल फैक्टर में क्या होता है कि जो सबसे पहले जैसे बच्चा है, कोई भी चाइल्ड है, वो सबसे पहले इंटरेक्ट इंटरेक्शन किसके साथ स्टार्ट करता है, सबसे पहले वो अपनी मदर से इंटरेक्शन करता है, उसके बाद वो दूसरी फैमिली से इंटरेक्ट करना स्टार्ट करता है। ठीक है, और इसके अंदर क्या क्या होता है दूसरी फैमिली में, मतलब कि जैसे कि उसके पेरेंट्स हो गए, नेबर्स हो गए, फ्रेंड हो गए। ठीक है, तब क्या होता है कि जो चाइल्ड है वो सोशलाइज होने लग जाता है by interaction with the family and the social group. ठीक है, and acquire the range of the behaviour जो जो कि इन्फ्लुएंस करती है पर्सनैलिटी को। ठीक है, इसमें चाइल्ड क्या करता है कि आइडेंटिफाई करता है एक person whom he consider as a model. Okay, इस, इसमें आपको एग्जांपल ध्यान रखना है कि फैमिली और सोशल फैक्टर में कि हमारे को हम इंटरेक्शन करते हैं किसके साथ, फैमिली और सोशल ग्रुप में। जैसे एक बच्चा है, सबसे पहले होम एनवायरनमेंट के अंदर आया, उसने फैमिली मेंबर से इंटरेक्ट करना स्टार्ट किया, फिर वो वहां पर जाकर वो सारे अपने फ्रेंड्स बनाने लग गया, नेबर्स से इंटरेक्ट करने लग गया, तो वो सोशल ग्रुप में इंटरेक्शन हो गया। मतलब इसमें हम इंटरेक्ट करते हैं जिसमें फैमिली और सोशल ग्रुप से, ठीक है। Next is the culture factor. Culture factor के अंदर क्या होता है, कल्चर फैक्टर में हर एक कल्चर, मतलब कि हर एक कल्चर एक्सपेक्ट करता है कि जो इस वे से जो उसके मेंबर है कि बिहेव करें कि जो सोसाइटी के जितने भी रूल एंड रेगुलेशन है उसको एक्सेप्ट करें, ठीक है। वो कल्चर फैक्टर होता है। मीन्स जो कल्चर होता है उसके अंदर हम क्या होता है कि कंडीशंस होती हैं, नॉर्म्स होते हैं एक सोसाइटी के जो कि फॉलो किए किए जाए, वैल्यू, बिलीफ एंड टेक्निक जो कि डील करे एनवायरनमेंट को, जिससे कि जो एक की जो पर्सनैलिटी है वो इन्फ्लुएंस होती है। हर एक कल्चर वो एक्सपेक्ट करता है और ट्रेन करता है अपने मेंबर को कि इस तरीके से बिहेव करो जो कि सोसाइटी के थ्रू एक्सेप्ट किया जाए जिसके अंदर हम रह रहे हैं। कल्चरल फैक्टर के अंदर क्या होता है कि हर एक कल्चर ये एक्सपेक्ट करता है कि जो भी उसके मेंबर जिस भी कल्चर में जैसे जो रह रहा है कि वो उसकी सारे के सारे जो सोसाइटी के नॉर्म्स हैं, वैल्यूज हैं, बिलीफ हैं, उसको एक्सेप्ट करें, ठीक है। सिचुएशनल फैक्टर का मतलब क्या होता है, इसमें हम देखते हैं नॉलेज, स्किल, लैंग्वेज जो कि हम एक्वायर करते हैं फ्रॉम the situational experience, ठीक है। इसमें मिलग्राम ने एक अपने वर्ड्स में एक्सप्लेन किया है कि situation exerts an important pressure on the individual, ठीक है। एक जो सिचुएशन एक्सर्ट्स है, एक इंपॉर्टेंट प्रेशर होता है कि इंडिविजुअल के ऊपर कि जैसे कैसे हमारे को सिचुएशन से जो एक्सपीरियंस मिलता है, नॉलेज आती है, स्किल्स आती है, जो लैंग्वेज है हम एक्वायर करते हैं सिचुएशन एक्सपीरियंस सिचुएशनल एक्सपीरियंसेस से, उसको हम बोलते हैं सिचुएशनल फैक्टर, ठीक है। और इसके अंदर क्या करते हैं कि सिचुएशन डिटरमाइन करती है एक एक्शन ऑफ ए मैन, ठीक है। क्लियर हो गया, ये डिटर्मिनेंट्स हैं पर्सनैलिटी के। आइए एक बार से हम कंप्लीट रिवाइज करते हैं जो जो हमने इस लेसन में पढ़ा। फर्स्टली हमने देखा कि पर्सनैलिटी का मतलब क्या होता है। पर्सनैलिटी का मतलब क्या होता है कि एक relatively stable set of characteristics that influence an individual behaviour. Okay, clear हो गया। पर्सनैलिटी क्या होता है, एक permanent set of psychological and behaviour attribute that distinguish from the one person to the another. Personality क्या है, complex multi dimensional construct and there is no simple definition of what personality is. We can examine personality in terms of set of relatively stable characteristics and tendency that determine our thought, feeling and behavior which have same continually or consistently consistency over time। मतलब पर्सनैलिटी का मतलब क्या होता है कि एक ये कॉम्प्लेक्स है, मल्टी डायमेंशनल है। इसका ऐसा सिंपल नहीं बोल सकते कि हर एक पर्सनैलिटी, हर एक पर्सन की जो पर्सनैलिटी है वो डिफर होती है, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है कि एक टोटल रिलेटिवली स्टेबल कैरेक्टरिस्टिक्स, एक सभी के सभी हम कैरेक्टरिस्टिक्स डालते हैं पर्सनैलिटी में कि उस पर्सन का सोचने का तरीका कैसे है, उसके थॉट्स कैसी हैं, उसमें फीलिंग कैसा है, उसका बिहेवियर कैसा है, ये सभी की सभी चीजें के, किसको डिटरमाइन करती है, पर्सनैलिटी को। उसके बाद हमने देखा कि कौन कौन से डिटर्मिनेट्स हैं पर्सनैलिटी का। Personality persona word, Latin word persona से डिराइव हुआ है, जिसका मतलब होता है टू स्पीक थ्रू। जैसे कि हमने इसका एग्जांपल लिया था कि पुराने टाइम के अंदर क्या होता था कि सभी का सभी, मतलब जैसे ऑडियंस को अट्रैक्ट करने के लिए कोई राम का मास्क डाल लेता, कोई हनुमान का मास्क डाल के कि उनको रियल वे से हम दिखा सके, एक नई अलग से पर्सनैलिटी शो कर सके, जिससे कि जो ऑडियंस है वो इंटरेक्ट हो, अट्रैक्ट हो, ठीक है। उसको हम क्या बोला हमने, personality means to speak through, Latin word persona. अब आ, उसके बाद पर्सनैलिटी आपको क्लियर हो गया कि इसमें सभी के सभी हम करेक्टरिस्टिक्स देखते हैं कि इंडिविजुअल की वो कैसे रिएक्ट कर रहा है और कैसे दूसरों के साथ इंटरेक्ट कर रहा है, उसको हम क्या बोलते हैं, पर्सनैलिटी। उसके बाद हमने डिटर्मिनेंट्स देखे पर्सनैलिटी के। बायोलॉजिकल फैक्टर में देखा हमने कि कैसे फॉर्मेशन है एक ह्यूमन बॉडी की, उसको हम बोलते हैं बायोलॉजिकल फैक्टर। उसमें हेरिडिटी, ब्रेन और फिजिकल अपीयरेंस। फिजिकल अपीयरेंस में हमने देखा हाइट, वेट, फेशियल लुक और कल्चर, कलर, ठीक है। और ब्रेन में हमने देखा कि जो टोटर है उन्होंने बताया कि जिसका राइट हेमिस्फीयर स्ट्रॉन्ग होगा वो तो बहुत ज्यादा आर्टिस्टिक्स हैं, स्पिरिचुअल है और इमोशनल है, और जिनका लेफ्ट हेमिस्फीयर स्ट्रॉन्ग है वो मोर लॉजिकल है और लीडरशिप क्वालिटी है और कंट्रोल्ड है। और हेरिडिटी के अंदर हमने ये देखा कि physical stature, facial look, muscle composition, energy level, temperament, ये सारी की सारी किसके अंदर हमने फीचर्स देखे हेरिडिटी में। नेक्स्ट हमने देखा फैमिली और सोशल मेंबर। इसके अंदर देखा कि हम इंटरेक्ट करते हैं फैमिली और सोशल ग्रुप के साथ। जैसे कि एक पर्सन है, सबसे पहले अपनी मदर से इंटरेक्ट करता है होम एनवायरनमेंट में, फिर then family member से इंटरेक्ट करता है, then वो अपने फ्रेंड्स वगैरह बनाने लगता है, सोशलाइज होने लग जाता है। तो वो कैसे इंटरेक्ट कर रहा है फैमिली और सोशल ग्रुप से। नेक्स्ट कल्चर फैक्टर, जिसमें अभी हमने ये देखा कि जो कल्चर है जिसके अंदर हम रहते हैं उसमें नॉर्म्स क्या है हमारी सोसाइटी के जो हमें फॉलो करने चाहिए, वैल्यू, बिलीफ और टेक्निक जो कि डील कर रही है विद the environment, वो इन्फ्लुएंस करते हैं ये पर्सनैलिटी को, ठीक है। ये होते हैं culture factor. Next है सिचुएशनल फैक्टर। सिचुएशनल फैक्टर में क्या होगा, नॉलेज, स्किल और language acquired from the situation. Knowledge है या स्किल है या लैंग्वेज है, वो हम एक्वायर करते हैं सिचुएशन से। आ, ये सभी के सभी डिटर्मिनेंट है पर्सनैलिटी के। नेक्स्ट लेसन में हम डिस्कस करेंगे theories of the personality. And see you next lesson guys. Thank you, bye bye.